Nano के वापस लॉन्च होने और इस बार इलेक्ट्रिक कार के अवतार के तौर पर आने की चर्चा के बीच ही एक दूसरी बात ने ऑटोमोबाइल मार्केट को हिला दिया है। इस बार चर्चा है बजाज की क्यूट के बारे में। इस कार को बजाज ने 2018 में लॉन्च कर दिया था, लेकिन ये प्राइवेट व्हीकल के तौर पर अभी तक बाजार में नहीं उतरी थी। इसे क्वारिसाइकिल कैटेगरी में रखा गया था और उस दौरान इसकी कीमत दो दशमलव चार आठ लाख रुपये थी। अब चर्चा है कि क्यूट को प्राइवेट कार के तौर पर जल्द ही लॉन्च किया जाएगा। इसे एनसीएटी से अप्रूवल भी मिल चुका है। ये एक फोर सीटर कार होगी और बताया जा रहा है कि इसकी कीमत रकीब दो दशमलव आठ शून्य लाख से तीन लाख रुपए के बीच होगी। आप देख रहे हैं TheGyanAdda. अगर आप चाहते हैं इस तरह की खबरें आती रहे तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को आज ही। अब क्यूट को कंपनी ने कुछ बदला है। इसे नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल कैटेगरी में अप्रूवल मिलने के बाद इसके वजन को 17 किलो तक बढ़ाया गया है। इसमें 12 बीएचपी की पावर देने वाला 216 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन लगाया जाएगा। कार की टॉप स्पीड 70 से 80 किलोमीटर प्रति घंटे की होगी। इससे पहले कमर्शियल व्हीकल के तौर पर आने वाली क्यूट में सीएनजी वेरिएंट भी था। अब माना जा रहा है कि निजी कार के तौर पर इसमें पेट्रोल के साथ ही सीएनजी और एलपीजी वेरिएंट भी दिया जाएगा। आप देख रहे हैं TheGyanAdda. अगर आप चाहते हैं इस तरह की खबरें आती रहे तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को आज ही। क्यूट में ड्राइवर के साथ चार लोगों के बैठने की जगह होगी। इसमें इंजन Nano की तरह ही रियर में होगा और बूट स्पेस आग होगा। साथ ही एसी, एयरबैग, डिस्क ब्रेक और पावर स्टीयरिंग जैसे फीचर्स भी इस कार के साथ आपको मिल सकते हैं। इसमें स्लाइडिंग विंडो और मैनुअल विंडो ही मिलेंगी। कार में छह स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स होगा जिसमें पांच स्पीड सीक्वेंशियल फ्रंट और एक रियर गियर होगा। जानकारी के अनुसार इस मॉडल का माइलेज 36 किलोमीटर प्रति लीटर के आसपास रहने।